Hello friends, welcome to my channel. आज हम देखेंगे बीजी के अंदर TDS के बारे में। TDS की एंट्री कैसे होती है, इनके वाउचर कैसे बनते हैं, वो सब हम आज बीजी के अंदर देखेंगे। बीजी में स्टार्ट करने से पहले हम TDS से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। इसकी फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, Tax Deducted at Source. और TDS क्या है? किसी भी पर्सन की कोई इनकम होती है तो उसी टाइम उस इनकम पे TDS कट कर लिया जाता है, उसे TDS कहते हैं। जो TDS है वो कौन सी इनकम पे डिडक्ट होता है? TDS उन इनकम पे डिडक्ट होता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने लिस्ट दी हुई है, उन्हीं इनकम्स के ऊपर TDS कट होता है। जो भी इनकम होती है उनकी कुछ लिमिट्स हैं, उनके रेट्स हैं, और जिनके पास पैन कार्ड है और पैन कार्ड नहीं है उसके हिसाब से गवर्नमेंट की तरफ से ये लिस्ट बनी हुई है। TDS कैसे डिडक्ट किया जाता है? मान लो कि एक एम्प्लॉयर है, एक एम्प्लॉय है। एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को सैलरी देता है और उसमें से TDS काट के देगा। मान लो कि उसकी सैलरी 50,000 रुपये है और उसमें TDS उसका 2,000 रुपये कटेगा, यानी 48,000 वो उसको दे देगा, बाकी 2,000 वो गवर्नमेंट को जमा करवा देगा। गवर्नमेंट TDS क्यों काटती है? गवर्नमेंट TDS इसलिए काटती है क्योंकि टैक्स की चोरी से बचा जाए। क्या TDS रिफंडेबल है? हाँ, TDS रिफंडेबल है। मान लो कि आप कंपनी में काम करते हो, आपकी सैलरी पे 5,000 रुपये का TDS कट हुआ था जब आपको सैलरी मिली, साल के एंड में आपकी इनकम पे 2,000 रुपये का ही टैक्स लग रहा है, तो 3,000 रुपये आपको वापस मिल जाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि TDS जो है वो रिफंडेबल है। ठीक है, आपको TDS के बारे में पता होना चाहिए। और मैं आपको इसकी लिस्ट दिखाती हूँ। ये गवर्नमेंट की तरफ से लिस्ट है। ये लिस्ट आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो। नई लिस्ट, ये पुरानी लिस्ट है। एंड अब हम देखेंगे बीजी के अंदर कैसे हम TDS के ऑप्शन को अनेबल करेंगे। TDS की कैटेगरी है जर्नल एंट्रीज करना, फोर्थ स्टेप है पेमेंट करना, then TDS की रिपोर्ट को चेक करना। अब हम स्टार्ट करते हैं। हमने बीजी ओपन किया। बीजी के अंदर हमने कंपनी को पहले ही ओपन किया हुआ है। कंपनी ओपन करने के बाद हमारा फर्स्ट स्टेप था अनेबल करना है हमें TDS के ऑप्शन को। तो पहले हम अनेबल करेंगे TDS के ऑप्शन को। एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर हम जाएंगे configuration, features and option. Features and option के अंदर हम जाएंगे TDS एंड TCS के ऑप्शन पे और यहाँ पे TDS के ऑप्शन को क्लिक करेंगे। करने के बाद आपके पास ये TDS और TCS की डिटेल के बॉक्स हो जाएंगे। यहाँ पे आपको डिटेल डालनी है, 10 नंबर डालना है। 10 नंबर जो होता है वो 10 डिजिट होता है। फर्स्ट 4 नंबर जो होते हैं आपके अल्फा होते हैं, नेक्स्ट 5 नंबर आपके न्यूमेरिक होते हैं और नेक्स्ट नंबर आपका अल्फा होता है। ये डालने के बाद आपको TDS और TCS का सर्कल नंबर डालना है, जो भी आपका नंबर है। पेयर कैटेगरी में अपनी कैटेगरी सिलेक्ट करोगे। यहाँ से मैंने कैटेगरी सिलेक्ट की एंड कंपनी का एड्रेस, कंपनी का एड्रेस जानने के बाद ये डिटेल फिल करने के बाद आपको अमाउंट राउंड ऑफ ऑप्शन पे क्लिक करना है और राउंड ऑफ के लिए टिक करना है। उसके बाद रिस्पॉन्सिबल पर्सन डिटेल पे क्लिक करेंगे। जो भी पर्सन ये TDS की डिटेल्स को हैंडल कर रहा है वो पर्सन का यहाँ पे नाम आएगा। आपकी कंपनी में एक अकाउंटेंट होगा, आप उसका नाम डालोगे या फिर आप खुद इसको हैंडल कर रहे हो तो आप अपना नाम डालोगे। यहाँ पे मैं नेम डाल रही हूँ, destination, accountant, PAN number, Naveen का पैन नंबर, फ्लैट नंबर, इसका आपको एड्रेस डालना है। एड्रेस डालने के बाद इसको आपको सेव करना है। उसे सेव करने के बाद इसे सेव करोगे। पहले तो आपको इस ऑप्शन को अनेबल करना है और इसके अंदर डिटेल्स को फिल करना है। अभी हम बैक जा रहे हैं। बैक जाने के बाद आपको मास्टर्स पे क्लिक करना है। मास्टर्स पे क्लिक करने के बाद आपका ये TDS category का ऑप्शन शो हो रहा है। ये पहले आपको शो नहीं हो रहा। TDS category पे क्लिक करने के बाद आपको 3 ऑप्शन दिखाएगा, ऐड, Modify एंड लिस्ट। पहले हम लिस्ट देखेंगे। बीजी के अंदर पहले ही सारी लिस्ट बनी हुई है जिनकी ज़रूरत होती है। इस पर मैंने क्लिक किया, कमीशन एंड ब्रोकरेज पे क्लिक किया, TDS category section इसका यहाँ पे लिखा हुआ है। पेइंग कैटेगरी में ये सारे पेइंग और इनकी लिमिट्स लिखी हुई है। अगर पैन है पेयर के पास तो उस पर 5% कटेगा TDS, अगर उसके पास पैन नहीं है तो 20% कटेगा। ये पहले से ही बना हुआ है, आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। इसे मैं सेव कर रही हूँ। ये पूरी लिस्ट बनी हुई है ऐसे। इसे मैंने बैक किया। बैक करने के बाद अगर आप कुछ Modify करना चाहते हो, मान लो कि आप इस लिमिट्स को चेंज करना चाहते हो, गवर्नमेंट की तरफ से लिमिट चेंज हो गई है, तो आप इसके ऊपर क्लिक करोगे और इनको ऐसे चेंज कर दोगे। ठीक है, अभी मैं बैक कर रही हूँ बिना सेव किए। आप Modify भी कर सकते हो और अगर आप ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पे TDS category का नाम बताओगे, सेक्शन कोड बताओगे एंड यहाँ पे पेई कैटेगरी, इसकी ज़रूरत पड़ती नहीं है। अगर गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसी एडिशन होती है तो आप यहाँ पे बना सकते हो। ठीक है, तो हमने सेकंड क्या देखा, TDS category के बारे में। थर्ड हम देखेंगे जर्नल एंट्रीज। जर्नल एंट्री पे क्लिक किया मैंने, ऐड किया। जर्नल एंट्रीज करने से पहले हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लो कि आपने एक प्रॉपर्टी को रेंट पे लिया हुआ है तो हम उसकी एंट्री करते हैं, देखते हैं कैसे करते हैं। मैंने इसको फिल किया। फिल करने के बाद GST nature not applicable and account debit क्या करोगे, रेंट ऑन प्रॉपर्टी का बनाओगे, मास्टर रेंट ऑन प्रॉपर्टी। ये आपका एक्सपेंस है क्योंकि आपको ये पे करना पड़ेगा। जब हमें किसी को पे करना पड़ता है वो हमारे लिए खर्चा होता है, तो हम इसको एक्सपेंस में डालेंगे। हमने इसे एक्सपेंस में डाला। एक्सपेंस पर डालने के बाद हमारे पास ये बॉक्स शो कर रहा है, क्या TDS applicable है, करेंगे येस। अगर TCS को नो ही रहने देंगे क्योंकि हम अभी TDS का करें। इसको येस करने के बाद आपके पास ये ओपन होगा, TDS कौन सी कैटेगरी का इसके ऊपर एप्लीकेबल है। कैटेगरी आपको देख के ही सिलेक्ट करना है क्योंकि TDS के जो रेट्स हैं सब पे अलग अलग हैं। तो यहाँ से rent of land, building, furniture का सिलेक्ट करना है। मैंने इसे ओके किया। ओके करने के बाद मैंने इसे सेव किया। रेंट ऑन प्रॉपर्टी कितना है पूरे साल का, मान लो कि 5 लाख रुपए है, 5 लाख किया। 5 लाख करने के बाद यहाँ पे जिस पर्सन को मुझे पैसा देना है उसे मैं क्या करूँगी, क्रेडिट करूँगी। F3 press किया, का नाम है राहुल, ये मेरा क्रेडिटर है क्योंकि मुझे इसे पैसा देना है, इसे मैंने येस किया। जिसे हम पे कर रहे हैं, जैसे कि मैंने राहुल को पे कर रही हूँ, तो राहुल अगर हमारा इंडिविजुअल रेजिडेंट है तो मैं इंडिविजुअल, राहुल हमारी कंपनी है तो कंपनी, जो भी राहुल है आपको वही सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है जो भी है। ये मैंने इंडिविजुअल सेलेक्ट किया, मैंने इसे ओके किया। ओके करने के बाद आपको यहाँ पे पैन नंबर बताना है। अगर आपने पैन नंबर नहीं बताया तो आपका 20% डिडक्ट होगा, तो आप यहाँ पे पैन नंबर बताओगे एंड और इसको करोगे सेव। सेव किया तो आपके पास ये बॉक्स शो होगा। ये बोल रहे हैं कि आप कैलकुलेट करना चाहते हो इस करंट वाउचर के ऊपर TDS, अगर करना चाहते हो तो येस करोगे। मैंने येस किया तो यहाँ पे आपको ये शो कर रहा है TDS से रिलेटेड डिटेल्स को, एक्सपेंस दिखा रहा है, TDS अमाउंट दिखा रहा है। और अगर आप इस डिटेल को यहाँ पे फिल करना चाहते हो ऑटोमेटिक, तो आप पोस्ट पे क्लिक करोगे तो देखो ये ऑटोमेटिक इसने ले लिया। ये TDS rent of land इसने 50,000 ऑटोमेटिक ले लिया। अगर ये ऑटोमेटिक नहीं लेता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ पे खुद से टाइप करो TDS rent of land, तो ये आपका यहाँ पे आ जाएगा। Then इसको आप सेव करो। जब आप इसको सेव करोगे तो यहाँ पे भी आपको ये पूरी डिटेल शो करेगा, TDS एप्लीकेबल है या नहीं है, lower rate applicable, TDS category. और यहाँ पे आपको इसका रेफरेंस नंबर ज़रूर देना है, इससे आपके लिए इजी रहेगा। रेफरेंस नंबर दिया और इसको हमने किया ओके एंड ये सेव हो गया। अब हम देखते हैं पेमेंट करना। अब हमें पेमेंट करनी है, किसे किसे पेमेंट करनी है। अब हमें पेमेंट करनी है राहुल को पेमेंट करनी है और गवर्नमेंट को पेमेंट करनी है। हम राहुल को पहले पेमेंट करेंगे। मैंने राहुल सेलेक्ट किया, राहुल में 450 देने हैं। क्लिक करने के बाद, एंटर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ये डिटेल शो करे। आपको यहाँ पे रेफरेंस नंबर डालना है। मैंने यहाँ पे रेफरेंस नंबर डाला 1 एंड एंटर। एंटर करने के बाद आप ये जो पेमेंट कर रहे हो राहुल को, कैश कर रहे हो या बैंक से दे रहे हो। मैं बैंक से दे रही हूँ। मैंने F3 press किया, यहाँ पे बनाया PNB bank account और इसको मैंने कर दिया सेव। सेव करने के बाद ये मेरी एंट्री हो गई। इसको मैंने यहाँ से किया सेव। मैंने राहुल को पेमेंट कर दी और मुझे किसे करनी है, गवर्नमेंट को करनी है। TDS commission, TDS rent पे था, रेंट ऑफ लैंड 50,000 का, PNB 50, और इसको हम यहाँ से कर देंगे सेव। जब भी आप गवर्नमेंट को पेमेंट करोगे तो आपके पास ये बॉक्स शो करेगा। यहाँ पे पूछ रहे TDS category क्या है, आपको सही डालनी है। अगर आप गलत डालोगे तो आपका वो शो नहीं करेगा। मैंने TDS category डाली, TDS rent Rent of land building. जैसे ही मैंने ये कैटेगरी डाली तो मुझे ये शो कर रहा है, क्योंकि इससे रिलेटेड जितनी भी रेफरेंस नंबर की एंट्रीज हैं यहाँ पे वो आ जाएंगी और इनमें से जो भी है आपको उस पर टिक करना है। टिक करने के बाद आप पेमेंट फॉर the quarter, कौन से क्वार्टर की पेमेंट कर रहे हो यहाँ से सिलेक्ट करोगे। इंटरेस्ट अगर पेनल्टी है तो आप ये बताओगे। टैक्स डिपॉजिट कर रहे हो वो डेट है, चालान नंबर क्या है। जब भी आप बैंक में पेमेंट करते हो तो उसके चालान नंबर और चेक नंबर होते हैं, आपको यहाँ पे वो डालने हैं। एंटर एंटर PNB bank और इसको किया हमने ओके। ओके करने के बाद हमने देख लिया कि जर्नल एंट्री करनी है हमें पहले, उसके बाद हमें पेमेंट करनी है। पेमेंट करने के बाद हम इनका TDS report देखना चाहते हैं। हम डिस्प्ले में गए, डिस्प्ले के अंदर TDS report पे गए। यहाँ पे हमें शो कर रहा है फॉर्म, TDS category के ऊपर फॉर्म फिल होता होगा वो आपको यहाँ पे शो करेगा। जैसे यहाँ पे फॉर्म 26Q show कर रहा है। हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे जो भी क्वार्टर का हमें देखना है। हमने फर्स्ट क्वार्टर का ही भरा है, इसे ओके किया। ओके करने के बाद आपको ये शो करेगा TDS category, total amount, TDS से रिलेटेड सारी इन्फो हमें यहाँ पे शो कर रहा है। और इसमें एक और ऑप्शन है अनेक्सर, ये हमें पूरा डिटेल में बताता है। यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे जो भी आप कैटेगरी का देखना चाहते हो। जैसे मैं रेंट ऑफ प्रॉपर्टी लैंड और इसका देखना चाहती हूँ, फर्स्ट पेमेंट देखना है, जर्नल देखना है, तो आप पूरी डिटेल्स यहाँ से देख सकते हो। और एक और है यहाँ पे TDS detail, deduction detail, इस पर क्लिक किया ऑल रेफरेंसेस के साथ TDS से रिलेटेड देखो यहाँ पे TDS से रिलेटेड डिडक्टी का नाम क्या था, पेमेंट क्या थी, तो आप इस पर क्लिक करोगे ये पूरा शो करेगा। और एक है ऑडिट रिपोर्ट। ऑडिट रिपोर्ट किस पे बनेगी, उस पर्सन पे बनेगी, तो हम वो भी देख लेते हैं। डिडक्टीज कौन होते हैं, जिसमें के इनकम से पैसा कटा है वो हमारे डिडक्टीज है। डिडक्टी का नाम राहुल है क्योंकि अभी राहुल के इनकम में से ही हमने पैसा काटा है। ठीक है, डिडक्टर कौन होता है, जो काट रहा है, और डिडक्टी जिसके इनकम से कट रहा है। तो आज हमने क्या देखा है, कैसे हम TDS के ऑप्शन को अनेबल करते हैं, एंट्रीज करते हैं, पेमेंट करते हैं और रिपोर्ट्स को चेक करते हैं। एंड अब हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई डाउट आता है इससे रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। And bye, thank you for watching my video.